Welcome to study 24। दोस्तों, बिहार बीएड प्रवेश परीक्षा 2020 के लिए जो आप लोगों ने कमेंट किया था कि सर कौन से विश्वविद्यालय में कितनी सीटें हैं ये बता दीजिए, कौन से विश्वविद्यालय में कितने कॉलेज हैं ये भी बता दीजिए, और टोटल सीटें कितनी हैं ये कंफर्म आप होकर बता दीजिए। तो मैं आपके लिए यही लेकर आया हूँ। देखिए आज एकदम बिल्कुल कंफर्म है कौन से विश्वविद्यालय में कितनी सीटें हैं, कौन से विश्वविद्यालय में कितने कॉलेज हैं और टोटल कितनी सीटें हैं। ठीक है, तो ये लिस्ट मैंने बनाकर आपके लिए लेकर आया हूँ ताकि आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आ जाए। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। और आप लोगों ने कमेंट किया था कि सर फीस कितना लगेगा, तो फीस का मैंने वीडियो पहले ही बना के रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। ऐसे मैं जो नया वाला कोर्स फीस है वो आपके लिए जल्द ही वीडियो लेकर आने वाला हूँ। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जैसे ही मैं कोर्स फीस का वीडियो डालूं तो आपको आसानी से मिल जाए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जो मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं, मैं चैलेंज करता हूं कि आपको और कहीं देखने को नहीं मिलने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए, bihar b.ed Entrance Exam 2020 बीस, दो हज़ार बीस, दो हज़ार बाईस, ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय दरभंगा बिहार ये आयोजित कर रही है प्रवेश परीक्षा। आप लोगों को पता ही होगा कि ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय की तरफ से इस बार परीक्षा ली जा रही है। सभी जितने भी बिहार में कॉलेज हैं, बीएड कॉलेज, सभी का एग्ज़ाम जो है वो यही विश्वविद्यालय ले रही है। ठीक है, तो चलिए देखेंगे आज के वीडियो में क्या-क्या है। देखिएगा, पहला है कौन से विश्वविद्यालय में कितनी सीटें हैं, दूसरा है कौन से विश्वविद्यालय में कितने कॉलेज हैं, और तीसरे में देखिएगा आप पूरे बिहार में कुल मिलाकर कितनी सीटें हैं। तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पल पल के अपडेट्स के लिए, और अगला वीडियो आप लोगों के लिए कोर्स फीस का होगा नया वाला, तो मैं आपके लिए वीडियो लेकर आऊँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो डालूँ तो आपको मिल जाए। देखिए ये रहा लिस्ट, देख लीजिए अच्छे से देखिएगा। ये रहा नेम ऑफ यूनिवर्सिटी, ठीक है, टोटल कॉलेज, देखिए टोटल कॉलेज हो गया और टोटल सीट। तो देखिएगा पहले में देखिएगा आर्य आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय पटना में आपका कितना कॉलेज है, इससे एफिलिएटेड कॉलेज सरकारी और प्राइवेट जितने भी कॉलेज हैं वो कितने कॉलेज हैं, 33। ठीक है, 33 कॉलेजेस हैं और टोटल सीटें कितनी हैं सब मिलाकर तो 3000 सीटें दी गई हैं। अब देखिए आगे आगे देखते हैं कौन-कौन से यूनिवर्सिटी हैं, आपके नज़दीक वाला कौन सा यूनिवर्सिटी होगा, आप लोग ध्यान दीजिएगा। देखिए दूसरे में है भूपेंद्र नारायण मंडल विश्वविद्यालय मधेपुरा, तो इसमें टोटल कितने एफिलिएटेड कॉलेज हैं, तो 13 एफिलिएटेड कॉलेज हैं और सीटें कितनी हैं, 1350 सीटें हैं। ठीक है, 1350 सीटें टोटल है। और देखिए तीसरे में आपका आ गया भीम भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर। इसमें देखिए सबसे ज़्यादा कॉलेजेस हैं, संतावन कॉलेज है, संतावन कॉलेज और टोटल सीटें कितनी है, 6050 सीटें हैं। तो मुजफ्फरपुर में सबसे ज़्यादा सीटें दी गई हैं। और देखिए चौथे में है जयप्रकाश यूनिवर्सिटी छपरा, तो ये इसमें आपका 12 कॉलेज है और टोटल सीटें देख सकते हैं आप 1250 सीटें दी गई हैं। और पांचवें में है कामेश्वर सिंह संस्कृत विश्वविद्यालय दरभंगा, तो इससे कोई भी कॉलेज एफिलेटेड नहीं है, सिर्फ ये आपका यूनिवर्सिटी में ही एडमिशन होगा, इसलिए देखिए ये एक दिया गया है, ठीक है, एक। और टोटल सीटें कितनी है, 100। ये आपको डाटा कहीं नहीं मिलेगा, तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, 100 सीटें यहाँ पे दी गई है। अब चलिए आगे देखते हैं। छठा जो है आपका देखिए ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय, जो इस बार परीक्षा ले रही है, वो विश्वविद्यालय से कितने कॉलेज है देखिए 31 कॉलेज इससे एफिलेटेड है, ठीक है, सरकारी प्राइवेट सभी मिलाकर 31 कॉलेज हैं और टोटल सीटें कितनी है, 3350, ठीक है, 3350 सीटें हैं। और सातवां देखिए मगध विश्वविद्यालय बोधगया में देखिए 47 कॉलेज हैं, टोटल 47 कॉलेज है और सरकारी प्राइवेट दोनों मिलाकर ही मैं सभी का बता रहा हूँ, ठीक है, सभी का सरकारी और प्राइवेट मिलाकर बता बता रहा हूँ इस वीडियो में, तो ध्यान दीजिएगा। तो 47 कॉलेज है इसमें मगध विश्वविद्यालय में और टोटल सीटें कितनी है, सत्तावन सौ, पाँच हज़ार सात सौ सीटें हैं मगध विश्वविद्यालय में। आगे है मौलाना मजहरुल हक अरबी फारसी विश्वविद्यालय पटना, इसमें कितने कॉलेज हैं, तो 30 कॉलेज हैं, 30 कॉलेज 3050 सीटें टोटल दी गई हैं। अब देखिए नौवें नंबर पे है मुंगेर विश्वविद्यालय बिहार, तो इसमें 5 कॉलेज एफिलेटेड है, सरकारी प्राइवेट मिलाकर 5 कॉलेज है और टोटल सीटें कितनी हैं, 500, ठीक है, 500 सीटें दी गई हैं। अब देखिए नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी, तो इससे भी, इससे तो कोई कॉलेज एफिलेटेड नहीं है, लेकिन इनमें जो सीटें दी गई हैं वो है टोटल 100। तो नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी जो पटना बिस्कोमान भवन में है, तो वो आपका ये रहा 100 सीटें दी गई हैं। अब चलिए देखते हैं ग्यारहवां नंबर वाला पटना विश्वविद्यालय, जहाँ की सबसे कम फीस लगती है। आप लोगों को ध्यान रखिएगा 10 से पंद्रह हज़ार के बीच में अगर आपका एडमिशन इसमें होता है तो 10 से पंद्रह हज़ार रुपये में आपका बीएड कंप्लीट हो सकता है, लेकिन यहाँ सीटें बहुत कम है। देखिएगा ये एक आपका इसमें दो कॉलेज है, एक तो पटना यूनिवर्सिटी खुद है और दूसरा एक महिला कॉलेज है वो उससे है। तो महिला कॉलेज वाले में तो सिर्फ महिलाओं को हो सकता है, लेकिन जो बाकी है वो एक यूनिवर्सिटी है, इसमें पुरुष का भी होता है और महिला का भी होता है। तो टोटल 150 सीटें यहाँ पे दी गई है और ये आपका सबसे कम कॉलेज फीस जो आपका लगता है वो पटना विश्वविद्यालय में ही लगता है।
दस से पंद्रह हज़ार के बीच में आपका बीएड कंप्लीट हो सकता है। अब देखिए बारहवें नंबर पे पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय है, जो नया वाला अभी खुला है पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय, उसमें चौवन कॉलेज है, जो 54 कॉलेजेस हैं जो एफिलेटेड हैं, ठीक है, 54 कॉलेज एफिलेटेड है और टोटल सीटें भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, देखिए 6050। तो देखा आपने यहाँ पाटलिपुत्र में आपका चौवन कॉलेज और टोटल सीटें कितनी है 6050। अब पूर्णिया विश्वविद्यालय की बात करते हैं, तेरहवें नंबर पे है पूर्णिया विश्वविद्यालय पूर्णिया बिहार। इसमें सात कॉलेजेस हैं, सात कॉलेज एफिलेटेड है और टोटल सीटें कितनी है 700, ठीक है, 700 सीटें हैं। और तिलका मांझी विश्वविद्यालय भागलपुर में देखिएगा पंद्रह कॉलेजेस हैं और टोटल सीटें कितनी हैं 1500। और लास्ट में है वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय आरा बक्सर बिहार। तो यहाँ देखिएगा टोटल सीटें जो है आप, सॉरी टोटल कॉलेजेस जो हैं वो 20 कॉलेजेस हैं और सीटें कितनी हैं तो 2150 सीटें हैं, 2150 सीटें हैं। तो सभी देख लिया आपने। और लास्ट में बचता है देखिए ये टोटल बिहार में कितनी कॉलेजेस हैं, तो देखिए नए लिस्ट के अनुसार मैं आपको दिखाया हूँ टोटल 328 कॉलेज हैं और विश्वविद्यालय और कॉलेज मिलाकर 328 है, ठीक है। और आपका टोटल सीटें कितनी है पैंतीस हज़ार, ठीक है, पैंतीस हज़ार सीटें टोटल दी गई हैं 328 कॉलेज और विश्वविद्यालय मिलाकर। तो ये था डेटा। अगर आपको और भी किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट ज़रूर करिएगा। ऐसे मैं आपके लिए अगला वीडियो जो लेकर आने वाला हूँ वो है कोर्स फीस का, ठीक है। कोर्स फीस का पहला वीडियो आपका कोर्स फीस का आ जाएगा और दूसरा वीडियो आपको हो सकता है एक ही वीडियो में दोनों आ जाए, तो कोर्स फीस का आ जाएगा पहला और दूसरे में आपका रहेगा कि कितने सरकारी कॉलेज हैं और कितने प्राइवेट कॉलेज हैं, ठीक है, कितने गवर्नमेंट कॉलेज हैं और कितने प्राइवेट कॉलेज हैं बिहार में, ये मैं आपको जानकारी नेक्स्ट वीडियो में देने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जैसे ही वीडियो डालूंगा आपको वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को दबा लीजिएगा तो आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा, मैसेज भी मिल जाएगा कि वीडियो आ चुका है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, बहुत मेहनत लगता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।